रिशियों दवरा बताई गई astrology एक बहुत ही interesting और एक useful विद्या है तो अभी जो topic चल रहा है वो sixth house से related चीज़ें बता रहे हैं आपको तो sixth house कुंड़ी का जो छटा इस्थान होता है तो उसमें रोग यानि disease के बारे में बताया जा रहा है तो disease से related जो subject है medical astrology ये medical astrology से related subject पर discussion चला है उसी relation में आज ये आपको बताएंगे कि काल पूरुष की बारा राशिया होते हैं तो बारा राशियां हैं और कुंड़ी में बारा houses होते हैं तो 12 houses है प्रम्हान में और 12 राशियां हैं तो वो काल पुरुष की जो 12 राशियां और 12 houses हैं ये शरीर के जिन जिन parts को represent करते हैं वो शरीर के किसी न किसी part को represent करते हैं तो जिस number की राशी है उसी number का house भी वो same part को ही represent करेगा तो जैसे first राशी है मेश राशी तो वो first house जो होगा कुंडी का लगन होगा तो वो भी जिस party को part को body के part को मेश राशी represent करेगी उसी को लगन या नि first house भी represent करेगा तो बारा राशीयों या बारा भावों houses से जो शरीर के जिन जिन parts को हम बता सकते हैं या जिन body के parts को वो represent करते हैं तो उनके बारे में आज discussion करेंगे बताएंगे आपको कि किन किन parts को represent करते हैं तो पहली राशी जो मेश राशी है मेश राशी एरीज राशी है तो मेश राशी एरीज या first house कुनली का जो first house है ये शरीर के जिस part को represent करता है वो सिर है यानि head तो head को represent करता है इसके लावा brain को represent करता है और इसके लावा forehead है और सिर के उपर जो बाल है उनको represent करता है और आँखों के उपर जो भौ है आई ब्रोज इनको represent करता है तो ये इतने part को ये represent करती है मेश राशी या कुनली का first house ये body के इन parts को represent करता है तो जो बिमारियां है उनसे related अगर कोई बिमारी है सिर से या brain से या forehead से तो उसे related बिमारी के लिए आपको मेश राशी देखनी पड़ेगी या first house देखना पड़ेगा अब देखें सिकंड़ाशी जो बरक राशी या टालस राशी तो बरक राशी टाउरस राशी या कुणन्ली का जो सेकंड हउस है तो सेकंड हॉस यह बरक राशी लोण बोडी के जिन पाट्स को अध्यों करता है वो इनसनका face तो चेहरे को represent करता है और चेहरे पे आँख है नाक है मूँ है मूँ के अंदर दात है और जीब टंग है तो इसके लावा गाल है चीक्स और जबड़ा है इंसान का और इसके लावा मूँ है तो और मूँ के अंदर जो जीब है उसको ये सारी चीजें represent करते हैं दात हैं उनको मुह के अंदर तो इन चीजों को ये ब्रख राशी या ताउरस राशी और सेकेंड फाउस कुंडली का ये रिपेजेंट करते हैं तो इन बॉडी के इन पार्ट में अगर कोई problem है तो आप ब्रख राशी या second house देखिए या ब्रख राशी second house पे कोई पाप्रभाव है तो पता चलेगा आपको कि ये body के ये parts जो है इनमें कोई problem हो सकती है इसलिए ये इसको study किया जाता है अब कुंडली का जो third राशी है यानि मिथुन राशी जेमिनी तो ये तीन नमबर की राशी है और कुंडली का जो third house है तो ये third house या कुंडली की जो जेमिनी राशी है तीन नमबर राशी मिथुन राशी है तो ये गर्दन को रेपेजेंट करते हैं गले को रेपेजेंट करते हैं उसको represent करते हैं सास की नली ट्रैकिया को represent करेगा इसके अलावा गले में यहाँ पर thyroid gland है तो उसको represent करता है और इसके अलावा ये arm को भी represent करता है पूरी arm जो है ये भुजा तो कंधा और शोल्डर और इसके लावा आर्म तो इसमें ये मतलब गर्दन में गले में ट्रैकिया में थाइरोइड ग्लैंड में और इसके लावा आर्म में अगर कोई प्राब्लम है सर्वाइकल बोन में सर्वाइकल बोन जो होती ही कॉलर बोन तो इसमें अगर कोई प्राब आप ग्रहों का यूती है द्रस्टी है कुछ पाप्रभाव है तो ये बॉडी के ये जो पार्ट्स बताएं आपको इसमें कोई रोग हो सकता है अब कुंडली का फोर्थ राशी देखिए फोर्थ राशी में यानि कैंसर राशी करकर राशी ये चार नंबर की राशी और लंक्स है लंक्स के ओपर एक कवरिंग है प्लूरा उसको रिप्रेजेंट करेगा इसके लावा ये जो सांस की नली यहां ब्रॉंकस है ब्रॉंकस है ब्रॉंकियोल्स है और ये जो लंक्स है लंक्स के ओपर प्लूरा हो गया और इसके अलावा ये जो एक रिब केज जो यान पार्टस को या फोर्थाउस इन पार्टस को रेप्रेजेंट करता है या नी कुल्ली में अगर करक राशी या फोर्थ आउस पे अगर पाप्रवाव है तो बाडी के ये स्ट राशी में असे उन ne Pac Sao होगा राइड मेंट al का पेट और अंबिलाइकस यहां पर है ना भी है तो ना भी और यह जो इसमें जो चेस्ट का नीचे का जो पार्ट है रिप्स है पसलियों के नीचे और रिप्स के ऊपर के यह सौरी अंबिलाइकस के ऊपर का जो पार्ट है पेट का यानि रिप्स के नीचे और अंबिलाइकस के ऊपर का जो पार्ट है अब्डॉमिन का उसको रिपेज्ट करता है तो इसमें small intestine भी आएगा large intestine भी आएगा इसके अलावा liver है, spleen है, gallbladder है, यह organs भी इसमें आते हैं और इसके अलावा यह heart जो आपको बताया heart का कुछ part करकर राशी कवर करता है या fourth house और बाकी यह तो अगर फिफ्थ राशी या फिफ्थ हाउस में कोई प्राब्लम है उसमें पाप ग्रोह की यूती द्रस्ती है या वीक है इनके उपर पाप रुभाव है तो ऐसे केस में फिर ये बॉड़ी के जो पार्ट साथ्स को बताएं तो उन पार्ट में कोई रोग होगा डिसीज को उसमें कोई कस्ट होगा प्राङलम होगी, राइट, अब ये च्छटी राशी है, सिक्स राशी, यहानि कण्या विर्गो राशी तो विर्गो राशी यह कंडी का जो शिक्शहाउस है, तो यह सेम body के parts को इन दोनों से same parts ही represent होते हैं तो इसमें कन्या राशी या जो यह sixth house है इससे कमर वेस्ट विक्ति की कमर यह इससे represent होती है इसके लावा पीठ जो बैक है उसका part vertebral column का जो पार्ट आ रहा है इसमें वह आएगा इसके लावा abdomen का part ambylicus आएगा और ambylicus के नीचे का जो पार्ट है abdomen का थोड़ा पार्ट इसका इंति यह भी आएगा इसके लावा इसमें appendix appendix आपने सुनाओगा तो appendix यहां पर यह रहती है appendix भी इसमें आएगा और इसके लावा इसमें kidney गुर्दा जो है वो kidney आएगा और इसमें जो बैक का इसमें ambylicus और ambylicus के नीचे का जो पार्ट है abdomen का तो वो इसमें आता है इसमें small intestine large intestine और appendix ही आएगा इसके लावा इसमें kidney आएगी और गुर्दा और vertebral column का जो पीठ का पार्ट है और vertebral column spinal cord यह इसमें आएंगे उतना parts तो यह यह सारी चीजें यह represent होती है कन्या राशी या 6th house से अब कुंडली का जो 7th राशी है तुला राशी या लिब्रा राशी तो तुला या लिब्रा राशी और कुंडली का 7th house तो यह same body के parts को represent करते हैं इसमें भी इसमें लार्ज intestine आती है इसमें लार्ज intestine आएगी lower abdomen में इसके लावा इसमें kidney का कुछ part आता है और इसके अलावा यह यूरिनरी ब्लेडर है यूरेटर है किड्नी से नीचे यूरेटर आया यूरेटर के बाद दोनों यूरेटर मिलके यहां खुलते हैं यूरिनरी ब्लेडर में तो वाला पार्ट आएगा इसके लावा जो फिमेल्स में है इस्त्रियों में यूट्रस है ओवरी यह पार्ट आएगा इसमें और यह इस तरह से यह ऐसे पार्ट को represent करता है और इसके लाबाँ यह जो spinal cord और पीट का बिलकुल जो लौर पार्ट है तो यह लोएस पार्ट जो है इसका vertebril column का spinal cord का यह पीट का उसको रिप्रेजन करता है तुला राशी और कुंडली का 7th house अब उसके बाद आते हैं ब्रस्चिक राशी में स्कॉर्पियो या ब्रस्चिक राशी आठ नमबर की राशी और कुंडली का जो एर्थ house है ये बॉड़ी के ये दोनो बॉड़ी के same parts को represent करते हैं यानि जो ब्रस्चिक ब्रस्चिक राशी represent करेगी वही same body के parts को ये आठ नमबर का house जो है वो भी represent करेगा तो इसमें क्या क्या आएगा इसमें genital organs male और female के अलग-अलग genital organs आएंगे और इसके अलावा इसमें anus गुदा जो होता है वो आएगा excretory system वो आएगा और vertebral column का बिल्कुल जो lowest part है तो वो vertebral column का part, spinal cord का जो बिल्कुल lowest part है वो ब्रस्चिक राशी cover करती है उसको राइट तो इस तरह से ये ब्रस्चिक राशी यानि 8 नमबर की राशी और जो ये 8 नमबर का house है उनसे ये parts represent होते हैं अब इसके बाद जो 9th नमबर की राशी धनू या Sagittarius राशी तो Sagittarius राशी और कुंडली का 9th house तो इन दोनों से body के same parts represent होते हैं तो इसमें क्या आएगा एक तो पैरों की संधी ये वाला part आता है धनू राशी cover करती है उसको इसके लावा देखिए थाईज कुंडली की जो जांग है थाईज और थाईज की जो बोन है तो इसको represent होता है इसके हिप्स जो विक्ति के hips हैं उनको represent करेगा इसके लावा कुलो को रिपेजेंट करता है धनू राशी का 9th house अब उसके हाद मकर राशी देखिए जो कुंडली की Capricorn यानि 10th नंबर राशी है, तो मकर या Capricorn राशी या 10th हाउस से जो body के parts represent होते हैं, उसमें देखे ये knee joint है, कुंडली का जो व्यक्ति का knee joint है, घुटना, तो वो represent होता है, घुटने की उपर आपने दिखा होगा, फ्रेंट साइड में वो एक ये होता है, क्यानि एक knee cap जिसको कहते है पटेला बोन, तो पटेला बोन या knee cap होती है, वो यहां represent होती है, तो अगर ये मकर राशी पर या 10th हाउस पर कोई problem है, उन पर पाप ग्रहों की उती द्रस्ट है, अगर ये weak हैं, तो ऐसे case में उसमें फिर ये knee joint में विक्ति को कोई problem होगी, आर्थराइटिस है, या knee joint में fracture हो जाए, या कुछ तमाम चीज़ें हो सकती है, तो knee joints में कोई ऐसे विक्ति को problem होगी, अब उसके बाद जो 11th नंबर राशी है, कुम्ब राशी, एक्वेरियस, तो एक्वेरियस राशी और कुंडी का 11th हा ये दोनों रेप्रेजेंट करते हैं, तो इसमें इसमें जो हैं, यहां तो एक्वेरियस राशी जिसको कवर करता है, यहां पर यह नी joint और इसके बीच में, ankle joint के बीच में दो बॉन्स हैं, तो वो दो बॉन्स हो गई, इसके लवा इसके पैर के back side में यहां पर calf muscles होती है, द calf muscles या पिंडलियां जो इनको कहते हैं, तो वो भी इसी से कवर होती है, ankle joint भी से कवर होता है, तो अगर यह कुम राशी या अगर 11th house पे कोई पाप ग्रह की उती दिरस्टी है, कुछ प्राब्लम है वहाँ पे, या उनके जो लॉट्स हैं, वो डिफेक्टिव हैं, कुछ पा अब मीन राशी देखिए, जो लास्ट में मीन राशी यानि 12 नंबर की राशी, पिशीज राशी है या 12 नंबर का house है, तो ये चरण या जो पैर है, foot, तो foot को रेपेजेंट करता है, ankle joint से लेके, और ये जो अंगुठा है, पैर का, उंगलियां है, ये पूरा पाट जो मीन राशी से रेपेजेंट होती है, जिस तरीके से आपको बताया कि काल पुरुष की जो 12 राशियां हैं, या वो 12 houses हैं, तो वो राशियां, जिस नंबर की राशी या जिस नंबर का house, वो body के same parts को रेपेजेंट करते हैं, तो ये ये चीज़ें ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि ये medical astrology से related है subject, और इस राशी में, किसी राशी में, किसी नंबर की राशी में, और उसी नंबर के house में भी अगर कोई problem है, तो body के जिन parts को ये रेपेजेंट कर रहा है, उसमें कोई रोग होगा, या वहाँ पर कोई problem होगी, इस तरह से इसको देखा जाता है, ये ध्यान से देखें और study करें, thank you.